मैं बहुत सालों से रहमकुमारीज से जुड़ी हूई हूँ जितनी रेगिलर होना चाहिए उपनी नहीं हो पाती हूँ बट उनकी थौट्स और उनकी टीचिंग्स हमेशा मेरे साथ रहती है क्योंकि मैं मानती हूँ कि जब हम अपने मन को और अपनी थौट्स को कंट्रोल करे तब ही हम अपने आपको शाथवा सकते हैं और आज जो सिस्टर शिवानी ने हमको फिर से याद कराया कि संकल्प से हमारी दुनिया बदलती है जो हम थौट्स रखते हैं उसी से हमारी रियालिटी बनती है तो पॉजिटिव थौट्स पॉजिटिव थौट्स सिर्फ अपने अंदर नहीं रखना दूसरों के लिए भी पॉजिटिव थौट्स देना वो बहुत ही मैजिकल फॉर्मिला है कि जब हम किसी से परिशान है किसी से नाराज भी है तो हम उनको भी पॉजिटिव थौट्स दे क्योंकि उनकी जो थौट्स हम देंगे उनको वो ही हमको वापिस मिलेंगी तो एक ही तरीका है अपनी जिंदगी को बदलने का अपने रियालिटी को बदलने का आपने आपको खुशी पाने का, वो है positive thoughts, सिर्फ रखना अपने मन में और वो पूरे हमारे हाथ में हैं क्योंकि हम पूरी दुनिया को नहीं बदल सकते हैं, सिर्फ अपनी thoughts को बदल सकते हैं and that is the message जो हमेशा उनसे ले जाते हैं और अपने आपको इंप्रूव करने की कोशिश करते हैं और उसमें पाते क्या हैं, मन की शांती पाते हैं और सुख पाते हैं, जो हम बाहर ढूलते हैं, कहते हैं, वो बाहर नहीं सिर्फ अंदर ही मिलता है अपने आपको ये नॉलेज पाये, बहुत आसान है, ब्रह्मकमारी के सेंटर हर जगे हैं, आप जाए उनसे और सीखे, हर रोज जाने की जरूद भी नहीं है, अगर नहीं जा पाते हैं, बट वो थौट्स आप रखे, and that is what will make us happy and powerful.